ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। भोलेनाथ यानी कि भोले बाबा को अगर खुश करना है, वो तीन मंत्र कौन से हैं? पूज्य Pandit pradeep mishra ji ने कुछ ही दिन पहले महाशिव पुराण की कथा में बताया था, लेकिन आप लोगों में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो उसकी विधि भूल गए हैं कि कौन से मंत्र को हमको कौन से विधि से करना चाहिए, कौन सा मंत्र आसन पर बैठ के करना चाहिए, कौन सा खड़े खड़े, कौन सा कभी भी कर सकते हैं। इन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से देखते जाइएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ही मैं आपको बता दूं कि मंत्र के बारे में सबसे पहले एक एक मंत्र को चलता हूं, बताते हुए चलता हूं ताकि आपको सब कुछ समझ में आता रहे। पहले मंत्र की हम बात करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप लोग वीडियो लाइक नहीं करते हैं, बहुत मेहनत लगती है ऐसी वीडियो को बनाने में। सबसे जो पहला मंत्र है वह है ओम नमः शिवाय। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मैं लिखने में यहाँ पे दिक्कत हो रहा है क्योंकि हाथ से लिखना पड़ रहा है, अ, यहाँ पेन वगैरह है नहीं। ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको जाप करना है। सबसे पहला मंत्र है तीन मंत्रों में से, और ये मंत्र का जो विधि है आप खड़े खड़े कर सकते हैं। आप कहीं पर जा रहे हैं भोले बाबा को जल चढ़ाने के लिए, किसी मंदिर में जा रहे हैं, पूजा अर्चना करने के लिए जा रहे हैं, कुछ मांगने के लिए जा रहे हैं भोले बाबा से, कहीं पर खड़े हैं तो भी आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं। कोई दुविधा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको कोई ज़रूरत नहीं है बैठ के करने की, कोई ज़रूरत नहीं कि आपको कोई एक, अ, कोई विधि हो। आप ओम नमः शिवाय का मंत्र खड़े खड़े भी, चलते चलते भी कर सकते हैं। दूसरे मंत्र की हम बात करते हैं, बहुत ही सिद्ध मंत्र है दूसरा मंत्र। मैं यहाँ पर लिखूंगा नहीं क्योंकि थोड़ी सी भी गलती हो गई तो ये मंत्र बहुत ही सिद्ध है, मैं ऐसी कोई गलती करना नहीं चाहता हूँ। दूसरा मंत्र का नाम है महामृत्युंजय मंत्र। ध्यान से सुनिएगा, दूसरे मंत्र का नाम है महामृत्युंजय मंत्र। इ-, इस मंत्र की जो करने की जो विधि है मैं आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान रखिएगा। इस मंत्र को आपको खड़े खड़े नहीं कर सकते, इस मंत्र को करने के लिए आसन की आवश्यकता होती है। ध्यान रखिएगा, आसन की आवश्यकता होती है। मंत्र को आपको मन में बोलना होता है, अपने ओठों को चलाते हुए बोलना होता है। आपके सामने कलश होना चाहिए, भोले बाबा का स्मरण होना चाहिए और आप इस मंत्र का जाप बिल्कुल कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों की यहाँ मान्यता होती है, जो लोग मानते हैं, जिसको डर लगता है, भूत प्रेत से अगर आपको डर लगता है, किसी चीज़ से डर लगता है, आप घबराहट आपके अंदर बहुत ज़्यादा है, किसी भी चीज़ से आप घबरा जाते हैं बहुत ही जल्दी, महामृत्युंजय मंत्र एक बहुत ही सिद्ध मंत्र है। बहुत सारे लोग एक हज़ार बार कराते हैं, दस हज़ार बार कराते हैं, एक लाख बार कराते हैं, सवा लाख बार कराते हैं इस मंत्र का जाप। लेकिन इस मंत्र के जाप की एक विधि होती है कि इस मंत्र के जाप के लिए आसन की आवश्यकता जरूर होती है। आपको ये मंत्र खड़े खड़े नहीं, उठते बैठते नहीं, बैठ कर ही बोलना होता है, तो ही ये मंत्र सिद्ध होती है। अब ये बात आती है कि मान लीजिए कि आप पूछें कि भैया हम तो तबीयत हमारी ख़राब रहती है, हमारे माता जी की तबीयत बहुत ख़राब है, वो तो बेड पे ही हैं, तो हम कैसे करें। देखिए ऐसी अगर सिचुएशन आ जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, उनको आप बेड पर ही रहने दीजिए, उन वो वहीं से ही आप भगवान को याद कर सकती हैं, भगवान से प्रार्थना कर सकती हैं, लेकिन आप में घर में से कोई सा भी उनके लिए ये चीज़ कर सकता है, लेकिन उनको भी वहाँ पर रहना आवश्यक है। ठीक है, तीसरी बात हम लोग कर लेते हैं। दो मंत्र का हमने बात कर ली है, तीसरे मंत्र की बात करते हैं जो कि है हर महाशिव पुराण की एक एक लाइन के बाद इस मंत्र का जाप किया जाता है, जो कि है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप आपको करना है। यहाँ पर जगह नहीं बच रही है, मैं लिख देता श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। इस मंत्र का जाप एक बहुत ही ये भी सिद्ध मंत्र है। ये मंत्र की कोई विधि नहीं है। आप उठते बैठते चलते फिरते घूमते फिरते जहां पर भी आपकी इच्छा हो, जैसी भी इच्छा हो, सो करके आप उठे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय, इसका जाप कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि आप सो करके उठे, बेड पर बैठे हुए हैं और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना शुरू कर दिया। नहीं, महामृत्युंजय मंत्र का जाप सिर्फ आसन पर बैठ करके ही, मन शुद्ध करके ही, सामने कलश रख के ही, भोले बाबा का स्मरण करके ही किया जाता है। आपको करना होता है महामृत्युंजय मंत्र। लेकिन जो ओम नमः शिवाय या फिर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप है, कभी भी आप कर सकते हैं, इसके लिए कोई रोक टोक नहीं है। भोले बाबा की सिद्धि प्राप्त है इस मंत्र पे, ध्यान रखिएगा। तो तीन मंत्र मैंने आप सभी को बता दिए हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया करे तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक। ये सारे मैं उपाय आपको बताता हूँ, बहुत मेहनत लगती है कि ढाई घंटे तीन घंटे की जो वीडियो होती है पूज्य पंडित जी की, उसमें से खोज के लाना पड़ता है कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, वो मैं लेकर के आता हूँ। बहुत मेहनत से वीडियो बनती है, तो वीडियो को कम से कम लाइक कर दिया करिए। मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं, वीडियो पे पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ताकि ऐसी और जो पूज्य पंडित जी के उपाय हों या फिर और भी जैसे भी कोई उपाय हों, आपको सबसे पहले देखने को मिल सकें। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।